2012 के बाद इसी तरह से वे आरूप करते रहे, कुछ भरती जनतापाटे के नेताओं की कंपनी का भी उल्बे पुनों में किया था, जिसको लेकि भरती जनतापाटे के अंतरकत राजमिकी को लेकर भी कुछ नेताओं का नुक्सान हुआ था, सुमया इससे पहले महारास सदन का मामला उठाते रहे, बुजबल साब के खिलाब बूलते रहे, हमें लबदा है, पोर्ट ने उन्हें दोश्मुक्त किया, इससे खरारा जवाब नहीं हो सकता, यहां था कशन मुस्रिप जी का सवाल है, पार्टी के भीतर, नेताओं का अपना करके हशन मुस्रिप जी, अगर कोई कार्योवार उनके परिवार के लोग कर रहे हैं, तो कानून के डायरे में कंपनियों का रेजिस्ट्रेशन हो, पैक्स के रिटन हो, और भी जो लीगल बैंडिन्स होती है, उसे पूरी तरह से वो पूरा करते हैं, 2019 में उनके कंपनी, घर और गत्रों के छापे मारी की गई थी दो साल पाई ले, अगर कुछ गलत होगा, तो निश्ची द्रोप से वो डिपार्टमेंट कारवाई कर सकते हैं, लेकिन जिस तरह से क्रिट समया जी, सरकार के नेताओं को, सत्ताधारी पार्टी के नेताओं को बदनाम करने का प्रयास कर रहे हैं, हमें लगता है, समया जी को कोई गंबिलता से नहीं लिता, अब भून से गई तो और से नहीं आती, महरास सदन में जो हुआ तो देश और दुनिया के सामे है,